इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चुनौती बन चुका है यमन के हूथी विद्रोहियों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन्याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा इसराइल के स्नैडर को लेकर तीन बड़ी बाते सामने आ रही है जो आपको हैरान कर देंगी यही वो मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरह डरा दिया है यह जहां गिरेगी सब तबाह हो जाएगा उती ने इसकी गैरंटी दे दी है मिसाइल जहां गिरेगी उसका हश्र ऐसा होगा 15 सितंबर के हमले के बाद इसराइल को पता चल गया है कि ना सिर्फ हमास और हिस्बुल्ला बलकि यमन के हूती उसके सबसे बड़े दुश्मन है जिसे गंभीरता से लेना होगा क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल हैच यह होती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन टू रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा फिलिस्तीन टू को इरान की खैबर शिकन मिसाइल का ही एक वेरियंट या नकल माना जा रहा है पूती की मिसाइल और उसकी लाँचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर ये मलबा देखिये जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमे कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरफ इसराइल पर हमला करने वाले हूती मिलिशिया की मिसाइल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस ड्रोन का मल रहे हैं इन दो तस्वीरों ने यमन के अंदर एक नया जोज बर दिया है इसराइल और अमेरिका का नया फायर ब्रैंट दुश्मन तयार कर दिया है यमन की सड़कों से लेकर बड़े चौराहों तक अमेरिका और इसराइल के खिलाफ गुस्सा देखिए कलेशिनिकोफ लहर पाता ये मजमाही हूती कहा जाता है जो घजा और फिलिस्तीन के लिए इसराइल और अमेरिका को लगातार चैलेंज कर रहा है कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाके डराते हैं कि यमन का आसमान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तरफ ना सिर्फ मिसाइल फायर करके बलकि इसराइल के ये डिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनौती दे रहे हैं सबसे पहले उस missile की बार जिसने ना सिर्फ इसराइल के कैई शहरों में खौब भर दिया है बलकि अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के ज़ंडे वाले रंग से तयार इस missile का नाम है फिलिस्तीन 2 और ये एक हाइपर सॉनिक missile है उती मिलीशिया इस मिसाईल को आसमान की तरफ तान देता है टार्गेट इसराइल है इस वक्त यमन का सबसे बड़ा दुश्मन फिर शुरू होता है काउंटडाउं और मिसाईल लॉंच हो जाती है ये मिसाईल बढ़ जाती है इसराइल की तरफ दूसरे कैमरे से देखिए ये वीडियो एक ड्रोन से बनाये गया है आसमान को चीरते हुए नेतनियाहू को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है ये मिसाइल इसराइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इसराइल से आये वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इसराइल का खौफ है इसराइल डरा हुआ है ये सा dedi की आवाद नहीं लग रहे कि इसराइल में जैसे कुछ चला रहा है बचाओ, बचाओ त्यूकि इसराइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इसराइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है हूती मिलीशिया का दावा है कि मिसाइल उसी ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाइल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाइल इसराइल की तरफ दागी कई यमन के हूती विदरोईयों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सौनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉन्च होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गिट तक पहुंची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अंटी मिसाइल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रहे गए और आखर में जॉर्डन के लावा इसराइल भी इस मिसाइल को रोकने में नाकाम सावित हुआ फिलाल अमेरिका के इस ट्रौन पर बहुत बढ़ी आफ़ाइन पर बहुत बढ़ी आफ़ाइन। अमेरिका ने जिस ड्रौन से अफगानिस्तान में सैक्लो टार्गेट खत्म कर दिये जिस ड्रौन से अलजवाहिरी को मारा वही ड्रौन अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उडा दिये हैं इस तस्वीर में आफ साथ देख सकते हैं कि हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रोन के मलबे पर खड़े हैं हूती लडाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तूबर 7 के बाद से अब तर अमेरिका के 10 MQ-9 ड्रोन गिरा दिये हैं एक हफते के अंदर ये तीसरा ड्रोन है जिसे हूती ने मार गिराया जबकि 2015 के बाद से ये पंदरवा ऐसा ड्रोन है जिसका हूती ने शिकार किया है हाला कि बाइडन की टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रोन नहीं खोया है लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मलबा कोई और कहानी समेटे हुए है गरीब 300 करोर लुपे का ड्रोन जो 50,000 फीट की उचाई पर उड़ता है उसे हूती की एर डिफेंस मिसाइल ने मार गिराया अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके है गज़ा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दौर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब गज़ा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमन और लाल सागर में पहुंच चुका है गज़ा में चल रही बंबारी के बाद यमन के होती प्रो आक्टिव हैं उनको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इसराइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं उती ने इसराइल और उससे वो इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कार्गो शिप को लगातार टार्गेट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यॉरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की सुएश किनाल से गुजरती है लाल सागर का रास्ता किलोमीटर तक लंबा हो गया है तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है यानी ज्यादा लागत ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहां चौपण यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टारगेट इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्रा ना सिर्फ तयार हो चुका है बलकि अब ऐसी आग उगल रहा है जिसका ठोज जवाब अभी तक दोनों के पास नहीं है यमन में हूती विद्रोहियों के खत्रों को देखते हुए अमेरिका और इसराइल दोनों का गुसा सात्वे आसमान पर है क्योंकि गज़ा क पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है इससे पहले हूती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कैई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक कहा जाएगा इसमें यमन की बलेस्टि कर दो कर दो कर दो कर दो होईब यव्गरूद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो खतरना कि दोखने के बलेस्टिर का जो कि अक्रियों के झांदा धून